C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का तीसरा सबक, सफ़ा नंबर उन्नीस। पानी रे पानी। इस सफ़े पर पानी नाम के उन्वान से एक नज़्म दी गई है। इस नज़्म को तीनों तरफ से मुख्तलिफ रंगों से सजाया गया है। मुँह धोऊँगा पानी से, मुन्ना बोला नानी से। प्यासे पानी पीते हैं, पानी से सब जीते हैं। जाने कब से पानी है, कितनी बड़ी कहानी है। कहीं ओस है, बर्फ कहीं, पानी ही क्या bhaap नहीं। सब रूपों में पानी है, कहती ऐसा नानी है। nadiyan बहती कल कल कल, jharne गाते छल छल छल। तालों में लहराता jal, कुओं में आता निर्मल। धरती पर जीवन लाया, खेत सींच कर लहराया। पर जब सैलाब लाता है, भारी आफत ढाता है। श्री प्रसाद, हिंदी से तर्जुमा। अपने इलाके में पानी से मुतालिक गाई या सुनाई जाने वाली नज़में और गीत बच्चे क्लास में सुनाएं या गाएं। इससे अपनी कम्युनिटी और अपने इलाकाई फ़नों के साथ उनसियत पैदा होगी। सफ़ा नंबर बीस। क्या तुम पानी की कोई नज़्म या गीत जानते हो? क्लास में सुनाओ। नज़्म में किन जगहों का जिक्र किया गया है जहां पानी पाया जाता है? नीचे दिए गए जिन कामों में पानी की ज़रूरत है उन पर सही का निशान लगाओ। खेत में, गाना गाने में, चाय बनाने में, आटा गूंधने में, लिखने में, नाव चलाने में, तस्वीर बनाने में, पौधों को उगाने में और पंखा चलाने में। ऐसे चार काम लिखो जो तुम पानी के बगैर कर सकते हो। डैश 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 डैश। तुम पानी के बगैर नहीं कर सकते। डैश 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 डैश। किसके लिए कितना पानी? नीचे दिए गए कामों में इस्तेमाल होने वाली पानी की मिकदार को तरतीब में लिखो। जिस काम में सबसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है इसे पहले लिखो। बाकी को ज़्यादा से कम की तरतीब में लिखो। काम नहाने में, पीने में, घर धोने में, खेत में, पानी देने में, आटा गूंधने में। तरतीब।
एक डैश दो डैश तीन डैश चार डैश पाँच डैश। सफ़ा नंबर इक्कीस। कहाँ से मिलता है पानी? तुमने नज़्म में नदियों, झरनों, तालाबों और कुओं के बारे में पढ़ा। उनसे हमें पानी मिलता है। तुम पानी कहाँ कहाँ से लाते हो? तुम्हारे घर में या घर के Aas Pass इनमें से जो जो है उन पर गोल दायरा लगाओ। झील, कुआँ, talaab, झरना, समंदर, नदी, नहर, ट्यूबवेल, नल, नलकूप, टैंक, गर्म पानी का सोता। क्या तुमने ज़मीन में से गर्म पानी निकलते देखा है? कहाँ? तुम्हारे गाँव या शहर में क्या कोई नदी बहती है? अगर है तो उसका नाम क्या है? क्या तुम कुछ नदियों के नाम जानते हो? उनके नाम लिखो। तुम्हारे घर में पीने का पानी कहाँ से आता है? क्या पानी लाने घर से दूर जाना पड़ता है? पानी लाने में कितना वक्त लगता है? क्या Aas Pass के सभी लोग वहीं से पानी लेते हैं? पानी को भरकर रखने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? तुम्हारे घर के लिए पानी भरने और जमा करने का काम कौन करता है? क्या ऐसे भी कुछ लोग हैं जिनको वहाँ से पानी भरने नहीं दिया जाता? बहुत सी जगहों पर कुछ मखसूस लोगों को मुश्तरका ज़राए से पानी लेने की इजाज़त नहीं है। इस पर तबादला ख़याल करना अहम है, क्योंकि तास्सुब जैसे अमूर के बारे में बच्चे हस्सास होते हैं। सफ़ा नंबर बाईस। नीचे दी हुई तस्वीरों में से उनमें रंग भरो जिनमें तुम पानी भर सकते हो। यहाँ एक कोलाज दिया गया है, जिसमें पानी के मुख्तलिफ़ बर्तन हैं। बाल्टी, सुराही, प्लास्टिक का डिब्बा, लोटा, मटका, जग और तांबे का एक घड़ा दिखाया गया है। अगर तुम्हारे घर में किसी और चीज़ में पानी भरकर रखा जाता है तो कॉपी में उसकी तस्वीर बनाओ और नाम भी लिखो। तस्वीर में दिए गए सभी बर्तनों में अगर ऊपर तक पानी भरा हो तो नंबर एक, किस बर्तन में सबसे कम पानी होगा? नंबर दो, किस बर्तन में सबसे ज़्यादा पानी होगा? ये तुम कैसे कह सकते हो? सफ़ा नंबर तेईस। सफ़े की बाईं जानिब दो तस्वीर दी गई हैं। पहली तस्वीर में दो ग्लास हैं जो कि बराबर भरे हुए हैं। दूसरी तस्वीर में एक बड़ा ग्लास है जो कि पूरी तरह भरा हुआ है। उसी के करीब एक छोटा ग्लास है, वो भी पूरा भरा हुआ है। छुटकी चकराई। हिरेन और छुटकी को बहुत गर्मी लग रही थी। चचा ने कहा, रुको, मैं तुम्हें आम का पन्ना देता हूँ। उन्होंने दो स्टील के ग्लास भरकर बच्चों को पकड़ा दिए, लेकिन छुटकी ने जिद की कि मुझे तो कांच के ग्लास में पीने में मज़ा आता है। चचा ने पन्ना एक कांच के ग्लास में मुंतकिल कर दिया, लेकिन छुटकी फिर भी नहीं मानी। बोली, चचा, आपने तो मुझे कम दिया है। तुम्हें क्या लगता है, क्या छुटकी के ग्लास में कम पन्ना था? पानी कहाँ कहाँ से मिलता है? पहेली में सात ऐसी जगहों को तलाश करो और उनके गिर्द निशान लगाओ। आपके लिए एक निशान लगाया गया है। यहाँ एक जदूल दिया गया है, जिसमें मुख्तलिफ़ कॉलम हैं। पहले कॉलम में बे अलिफ, वाव, ली, छी, लाम। दूसरे कॉलम में रे, सीन अलिफ, को, अलिफ नून गुन्ना, नून। तीसरे कॉलम में शीन, से वाव, सू, गाफ, झ, ते अलिफ। चौथे कॉलम में चे, नून, हे अलिफ, रे, लाम अलिफ। पांचवें कॉलम में शीन मीम, दाल बड़ी ये, ता नून गुन्ना, नून अलिफ और बे। छुटकी चकराई वाले प्रोग्राम को करके दिखाइए। बच्चों को इसका मुशाहिदा करने का मौका दें और उनसे सवाल पूछें। सफ़ा नंबर चौबीस। इनमें से दूसरों से जो अलग लगता है उस पर गोल दायरा लगाओ और बताओ क्यों। पहला, नदी, पहाड़, talaab, नल, चश्मा। दूसरा, नहाना, कपड़े धोना, तैरना, कंघी करना, आटा गूंधना। तीसरा, मछली, बत्तख, बंदर, मगरमच्छ, कछुआ। चौथा, कार, नाव, बस, रेलगाड़ी, साइकिल। रंगों से खेल। एक कागज़ को बीच से मोड़ो। अब खोलकर रंग की कुछ बूंदें डालो। कागज़ को फिर से मोड़कर दबा दो। खोलकर देखो क्या बना। यहाँ एक तस्वीर दी गई है, जिसमें एक कागज़ को बीच में से मोड़ा गया है। इसकी एक जानिब मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ रंग डाले गए हैं। दूसरी तरफ़ के कागज़ को इस रंगों वाले कागज़ पर रखकर दबा दिया गया है। इसके बाद जो तस्वीर उभर कर आई है, वो एक तितली की है। इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का तीसरा सबक ख़त्म होता है। सौती ताउन तलत खान।